शरमाती है तीज़ पुर्दान मंत्री कहते हुए शरमाती है बीजेपी वालों नसले परबाद हो जाएंगी तुम्हारी किसानों की कपर खोद कर आप जीव इतनी रह सकते मेरे साथ अडानी और अम्बानी है दोस्तों जो तुम्हें जब चाहे जब खरीद लेंगे और तुम देखते रहोगे 75 दिन इस पूरे आंदोलन को अब तक हो चुके हैं लेकिन भारत सरकार नरेंदर मोदी इन सारे जो कैबिनेट है उसकी किसी को भी सुनाई नहीं दे रहा और ये मानकर सरकार बैटे हुई है कि छोटा मोटान दोलन है मैं उस आपके माध्यम से बताना जाता हूं भारत सरकार को नरेंदर मोदी को खास कर क्योंकि नरेंदर मोदी अमिस्सा इस पूरी पूरी सरकार को चला रहे हैं और पूरी सरकार को गलत तरीके से चला रहे हैं यहीं दो लोग हैं मैं दोनों को लोगों को कहना जाता हूं कि हमेशा जी क्या तुम्हें शरम आती है नियादी थोड़ी बहुत प्रदान मंतरी नरेंदर मोदी जी क्या तुम्हें शरम आती है नहीं आती थोड़ी बहुत अगर थोड़ी बहुत शरम बची है तो थोड़ा सोचो दिमाग से सोचो इस देश का किसान अपने अधिकारों की लड़ाई लड़ रहा है इस देश का किसान 130 करोड के लोगों की अधिकारों की लड़ाई लड़ रहा है किसान अपने वक्ति के तौर पर अपने लिए नहीं बैठा हुआ किसान अपने लिए ना तो RBI का कोई खजाना मांग राँ है ना किסी अलग देस की मांग कर रहा है किसान अपने अधिकारों की मांग कर रहा है जो उसकी जरुर्त है आ जाती से लिए कि aby अब तक किसानों के लिए जो भी सुधार लाने चीए ते किर्शी के अंदर वो नहीं लाए गए हमेशा किसानों की फसलों को इस तरह खरीदा गया है जैसा किसान फ्री में उगाता है आए दिन किसान की फसलों को फसलों को उगाने के लिए उसको बहुत ज़्यादा समस्या का सामना करना पड़ रहा है उसका डीजल महंगा हो रहा है उसका खात महंगा हो रहा है उसकी दवाईया महंगी हो रही है उसका मजदूर महंगा हो रहा है उसका पानी महंगा हो रहा है उसकी बिजली महंगी हो रही है क्या नरेंदर मोधी किर्शी मंतरी को दिखाई नहीं देता कि किसान अपनी जो फसल को किस रूप में किन परिस्थेतियों में उगा रहा है क्या उन्हें सोचने का मोका नहीं मिलता हमेशा अपने अपने आपको नरेंदर मोधी मीडिया के माद्यम से अपने आपको भगवान साबित करने पर लगे हुए है प्रदान मंतरी नरे नर्मोदी ये दिखाना चाहते हैं कि मुझसे बड़ा और मुझसे अच्छा कोई दुनिया में पैदा ही नहीं हुआ मैं प्रधान मंद्री निर्वेंदर मोधी ची को पताना चाहता हूँ तो दोस्ट प्रधान मंतरी जी आपने एक एक करकर सारी चीजे बेच दी बेच हैं और अपने प्रद्धान पक्रूँ चार पांच कर दी है regarding मुझे शर्म हाती है कि विबक्षपर हमारे देस का ?... विपक्ष है कॉंग्रेस सबसे बड़ा विपक्षी दल है वो चुप बैठा हुआ है अगर आज विपक्ष कमजोर है तो आज किसान सड़कों पर है अगर विपक्ष में तागतवर होता तो शायद आज ये दिन देखना नहीं पड़ता वो दिन जब भाजपा विपक्ष में लेकिन आज विपक्ष चुप चाप बैठा हुआ है पैट्रोल डीजल गैस जितने भी खाद्य परदार्त हैं खादान है सबजियां है सारी चीज महेंगी हो चुकी है इस देश के अंदर लेकिन किसी को कोई मतलब नहीं है सरकार को तो कोई मतलब ही नहीं है लेकिन विपक् तो उसे देश दुरोई पाकिस्तानी अर्बन अक्सली जीता किसानों को बोला जा रहा है इस तरह से उनको भी बोलकर उन्हें चुप कर दिया जाता है ये कब तक चलेगा मैं नरेंदर मोधी को बताना चाहता हूँ सुनो नरेंदर मोधी जी पिरदान मंतरी आप 5 साल के लिए बने 5 साल के लिए और बन गए लेकिन 500 साल के लिए नहीं बनें आप किसानों की कबर खोद गजर आप जीव इतनी रह सकते अप जिंदा नहीं रह सकते अप जिसे साफसक किसानों की हत्याई कर रहे हैं 200 मौत पर मोन बैठे हुए आप 200 200 किसान मर चुके हैं अब तक लेकिन तुमारे तुमारे मुझे एक सब्स नहीं निकलता मन की बात करते हैं आप मन की बात में किसान के लिए दोश शब्द नहीं है तुमारे पास दुख होता है मुझे बहुत ज़्यादा है हमारे देश का प्रदान मंतरी जिसकी क्रेटिबिलिटी होती है आज तुम जो बोलते हैं लोग सस्ते हैं जाझ जोँट बोलना नहीं है तुमारे शब्दों में बिल्कुल भी विच्वस सिन नहीं लिए नी बच आप दुनिया का सबसे ज्यादा जूट बोलने वाला प्रदान मंतरी नहीं अरों बोधी令 इस देश का है उस देश का तड़ी पार हुमारा ग्रह मंतरी हमारे मरने के लिए जिस देश का ग्रह मंतरी तड़ी पारो हो क्या व उस देश में सुर्ण साफ अवश्ता outreach नहीं रह सकता है क्या भायों भायों को लड़ा दिया आपने हिंदु मुसल्मान कुत्ते बिल्ली की तरह लड़ रहे हैं नफरत पर दिया आप लोगों ने हमारे अंदर कभी जलीतों के नाम पर लड़ाते हो कभी चाट के नाम पर लड़ाते हो कभी मुसल्मान के नाम पर लड़ाते हो पुरा देस के अंदर आपने पुरा हाल कर दिया है, आक्रोस पेदा कर दिया है, तुमने फचा कुचा किसान था, किसान को भी नहीं छोड़ा आपने, किसान को भी बेच ही दिया, इस चंद पूंजी पदियों के हाथों में, किसान को भी बेच दिया आप लोगों, शरमाती है पर्दानमंत्री केहते हुई। तेरे जीते नीष्ड्दानमंत्री आस तक में सचा बेते हुए। दोसौ, किसानों की अखतियों पर ना बोलने वाला बिर्धान मंत्री, मेरे मूद से भी परिधान मंत्री कहते है, यह अब यह किसान को मार दिया है तुम लोगों है, किसान की व्यामिक आर्थिक नितियों के साथ थेल दोरहो ैं आप लोग, कूँजी पतीयों को वेच रहो है किसानों की बात कर रहे हैं किसानों की वोट पे लेने वाले वो सांसाथ क्यों नहीं बॉलता है सांसाथ कहां मरगे सारे राजनीतिक दिल किसानों पर वो गोली तान रहे हैं किसानों को आतंगवादी कह रहे हैं किसानों को नकसली कह रहे हैं कितना बुरा हाल कर दिया तुम लोगों ने देश का सारे भाईयों को लड़ा दिया तुमने पूरी सारे पूरे देश के तार तार करकर रख दिया पूरा देश तुमने एक सो थीस करोड क्या बादी वाले मुल्क तुमने बरबाद करकर रख दिया रे रे दर्बोधी बरबाद करकर रख दिया तुमने सरमाति है तुम्हें ब्रधान बत्री कहती हुए पिच्छतर दिन हो गए है नरेंदर मोधी को एक काले कानून वापिस ले ले इसी में भलाई है नहीं तो नसले बरबाद हो जाएंगी तुम्हारी ध्यान रखना इस देश के अंदर ऐसा इतिहास रचा जाएगा कि बीजेपी वालों को वोट देने वालों को भी तुम्हें वोट देने वाला नि मिलेगा दिहन 畅ड पिरदानमंत्री जी ने बोला था कि एक एक कॉल पे हम बैठे हुए हैं कहा है वो नंबर ? इतना जूटा पिर्दान मंत्री इतना जूटा इतना मकार पिर्दान मंत्री पूरी दुन्यों में नहीं मिलेगा दोस्तों पूरी दुन्यों में नहीं मिलेगा पिर्दान मंत्री की एक पत की गरीमा होती थी लोग विश्वास करते थे विश्वसनेता थी एक पिर्दान मंत् मैं आपको बता दूँ कैसारी डिबेट में आपको नहीं पता नाइन टीवी आज दाग एबीपी न्यूज इन सारे चैनल ओपर ठीक है साब ने बोलाएं कि प्रदान मंत्री जी में नंबर तो दो कौन से नंबर से बात करें हमारे नंबर को तो सावर जी निक कर दिया तो जो हमारे किसानों के नंबर एक हमेस करके दिखा दे बान मंतर तरी वारता नहीं है, जलील करते हैं, घारा बार की वारतो माई टांतों की सालूशन निकले कि कि इससने लिए प्रकार व्यां को वापिस नहीं ले रही कि प्रदानमंद्री गिर्वी रखचुका है कि आम बाणी कहाँ भिए रहा है एंच और लिए प्रेजर्व नियुक्त की यही मांग है ओर यह अधिकार में उनका लोगा किसान को अपनी जो जो उसकी पसल है जब वाप डीजल पढ़ा देते हो यूरिया बढ़ा देते हो बिजली बढ़ा देते हो तो क्या किसान की फसल नहीं पड़नी चीए नमक दो हजा उन्निस सो बैयानों में पांच रुपे का नमक ठाटा का आज 20 रुपे का हो रहा है ते कितनी मुल्य विरदी हुए पता ही आप जो कॉर्परेट की चीजें हैं वो तो वो तो आस्मान हो आप इसको दे रहे हो 6,000 रुपे अप मीडिया हो आप गाउमें चले हो 2,000 की आबादी अगर सो लोगों को भी पैसे मिल रहे हो तो पिसान हो को भीनक दे रहे हो किसानों को नचेजार की चुरुत है नगा तसाजार की चुरुत है और पस बात पूप अरे मन की बात भाई दखो ये डरपको कायर और नाकाम पिरधान मंतरी है ये मन की बात भी करेगा अगर इसके अंदर उकात है न इसकी हिम्मत है तो यहां मंच खुला पड़ा है किसान का यहां जाए हमारे सामने और यहां करके दिखाए मन की बात मेरा एक ही धर्म है नेमेरा एक ही मेर बास करना चाहता हूँ बहुत पर रखनका है ऐसी का तेंव सोधा यह करका है अस्वेश्शना है जादा जाता हूं भाइव भपाई वेणी आट खरीकितने वाला आक भी मिल गया है उपस्का नाम है अम्बानी और अडानी भाईयों बैनों यह आपको उच्छत मुल्य देगा आपको बढ़िया तरीके से खरीदेगा आपको कभी भी किसी तरह की टिक्कत पैदानी होने देगा क्या अगर आप ब्यक्ने के लिए तयार हो क्या रहा भाईयों कैसे बैटेव बॉल से बिकने के लिए तयार हो अगर आप बिकने के लिए तयार नहीं हो गए तो बाई मैं पुली leo से 好 का और ये जितने भी जोग हैं And लेज द्रोहिया आप लोगों को साबिद करके आपको जेल में डालबा दूगा तब तो भिखोगे नहीं भिखोगे और बाईयों बहनों कि मेरे पीछे सचिंत्हंदुलकर है मेरे पीछे कंगनार रावत है तुम्हारे पीछे कौन है बता यह मैं आपके पूछने जाता हूं पता ये कोई आपके पुछ है कोई है क्या कोई नहीं है तुम्हारे साहर तॉस्तों जो तुमें चब चाहे जब खरीज लेंगे और तुम देखते रहो तूसाँ मेरे लिए एक देश को भी निरटा कोई मोश disgust मैं जब चाहूं इस देश को बेच सकता हूं, मैं सेना को भी बेच सकता हूं, किसान को भी बेच सकता हूं